हेलो, स्वागत है आपका देश दुनिया की सबसे बड़ी खबरों में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कोरोना वायरस के आंकड़ों को लेके। देश में इस समय कोरोना वायरस की रफ्तार थोड़ी धीमी जरूर हो गई है, लेकिन अभी तक रुकने का नाम नहीं ली है। बात करें अभी तक के जो ताज़ा रिपोर्ट को मिलाकर अड़तीस हजार तिहत्तर, जी हाँ, जो पिछले 24 घंटे के रिपोर्ट को मिलाकर छियासी लाख लोग जो है अभी तक इस भयंकर बीमारी की चपेट में आ चुके हैं। मरने वालों की संख्या में इजाफा हुआ, 448 लोगों की जान पिछले 24 घंटों में गई और इनको मिलाकर कुल हो गई संख्या एक लाख अट्ठाईस हजार के पार। बात करें वर्ल्ड वाइड पर यानी पूरी दुनिया में तो इक्यावन मिलियन लोग जो है अभी तक इस भयंकर बीमारी की चपेट में आ चुके हैं। सबसे ज्यादा कोरोना के संक्रमण में प्रभावित होने वाला राज्य महाराष्ट्र है, जहां पर 1.73 मिलियन यानी 17 लाख लोग इस भयंकर बीमारी की चपेट में आ चुके हैं। बात करें मरने वालों की संख्या में तो 45,435 लोग सिर्फ महाराष्ट्र में अपनी जान इस भयंकर बीमारी की चपेट में आने की वजह से दे चुके हैं। तो चलते हैं हम अपने अगली सबसे बड़ी खबर की तरफ। जी हां, हम आपको बता दें कि महानायक अमिताभ बच्चन के खिलाफ जो है हो चुकी है शिकायत दर्ज और ये दर्ज कराई है बीजेपी विधायक ने। जी हां, आपने सही सुना, महानायक अमिताभ बच्चन के खिलाफ हिंदू धार्मिक भावनाओं को भड़काने की शिकायत दर्ज की गई है और बीजेपी विधायक ने ये जो है दर्ज कराई है शिकायत। जी हां, बात करें जो ताजी रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि महानायक अमिताभ बच्चन के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के विधायक अभिमन्यु पवार ने शिकायत दर्ज कराई। पवार ने अमिताभ बच्चन के खिलाफ हिंदू धार्मिक भावनाओं को भड़काने का आरोप लगाते हुए महाराष्ट्र के लातूर में शिकायत दर्ज करवाई है। फिलहाल पुलिस ने शिकायत को स्वीकार कर लिया है, हालांकि अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं हुई। बिग बी ने भड़काई हिंदू धार्मिक भावनाएं। लातूर पुलिस की दो अपनी लिखित शिकायत में अभिमन्यु पवार ने कहा कि सोनी टीवी पर प्रसारित होने वाले कार्यक्रम केबीसी में अमिताभ बच्चन के एक सवाल से धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं। बिग बी ने अपने कार्यक्रम में यह सवाल पूछा था कि 25 दिसंबर 1927 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके अनुयायियों ने इनसे कौन से धर्मग्रंथ की प्रतियां जलाई थी, जिनके प्रकल्प इस प्रकार थे: विष्णु पुराण, श्रीमद् भागवत गीता, ऋग्वेद और मनुस्मृति को। तो दो समुदाय में जो है यहाँ पे हिंसा भड़कने की जो है संभावनाएं बताई गई थी। लातूर पुलिस की ने जो है साफ साफ कहा है कि केस दर्ज कर लिया गया है, लेकिन अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के विधायक के मुताबिक यह चारों ऑप्शन हिंदू धर्म से जुड़े ग्रंथों के थे। अगर उनकी मंशा सही थी तो उन्हें चार ऑप्शन में से अलग-अलग धर्म ग्रंथों का भी नाम देना चाहिए था, लेकिन यहाँ सिर्फ हिंदू धर्म के धर्म ग्रंथों का ही जिक्र ऑप्शन में किया गया। अमिताभ बच्चन ने ऐसा करके हिंदू भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम किया। हिंदू और बौद्ध धर्म के लोगों के बीच में दूरियां पैदा करने की कोशिश अमिताभ बच्चन और सोनी टीवी की है।
साजिश के तहत किया गया यह काम पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के बेहद करीबी और फडणवीस के पीए भी रह चुके पवार के अनुसार यह एक सोची समझी साजिश के तहत किया गया ताकि सांप्रदायिक माहौल को खराब किया जा सके। फिलहाल जो है लातूर की पुलिस जो है जल्द ही महानायक से इस बारे में जो है विचार विमर्श करने के लिए मुंबई रवाना हो सकती है। तो चलते हैं हम अपने अगली सबसे बड़ी खबर की तरफ। जी हाँ, अगली सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी को लेकर। अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी के बाद से ही जो है पुलिस के ऊपर अभद्रता का जो है आरोप लगाया गया, लेकिन वाकई में ये कितना सच है आइए जानते हैं। बात करें अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी के बाद सामने आए वीडियो में जो है कई बात का खुलासा हुआ। मुंबई में रिपब्लिक टीवी के editor in chief Arnab Goswami की गिरफ्तारी के बाद उनके साथ हुए पुलिस के व्यवहार पर अलग-अलग थ्योरी देखने को मिली। भले ही इस मामले में अलग-अलग वीडियोस और फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हों, लेकिन पुलिस की ओर से आए एक वीडियो में एक अलग सच दिखाई दिया। अलग-अलग वीडियो के ये शॉट्स जब कोर्ट में पेश किए जा सकते हैं तो बताया जा रहा है कि गिरफ्तारी पर किसी विवाद की स्थिति में बचाव के लिए पुलिस ने भी कार्रवाई की वीडियोग्राफी कराई थी। मुंबई पुलिस के एक वीडियो की शुरुआत में एक पुलिस टीम अर्नब के घर में घुसती हुई दिखाई देती है और इसी वीडियो के अंत में अर्नब की गिरफ्तारी के शॉट दिखाई देते हैं। वीडियो में अर्नब के अरेस्ट के दौरान जो पूरा वोल्टेज ड्रामा दिखाई दे रहा था, इसी बीच के कारण पुलिस पर सवाल खड़े हो रहे थे। आरोप है कि अर्नब गोस्वामी के घर पहले जो उनकी पुलिस पहुंची थी उससे पहले जो है उनके साथ मारपीट की गई थी। शायद ये पहली बार है जब मुंबई पुलिस की अपनी कार्रवाई के कारण इतने विरोध का सामना करना पड़ रहा है। शायद पुलिस को खुद इस विरोध का अंदाजा था, जिसके कारण पुलिस टीम ने खुद भी पूरे मामले की वीडियोग्राफी कराई गई थी। इस मामले में अर्नब गोस्वामी, उनकी पत्नी, बेटे और दो अन्य लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। इन सभी के खिलाफ एनएम जोशी मार्ग थाने में सरकारी कर्मचारी के काम में दखल देने के मामले में केस किया गया। इस मामले में पुलिस टीम ने सदस्यों से बयान दर्ज कराने के लिए कहा गया। सुबह सात बजे पहुंची थी पुलिस। बात करें घटनाक्रम के अनुसार रायगढ़ पुलिस की एक टीम बुधवार सुबह करीब सात बजे अर्नब गोस्वामी के घर पहुंची थी। इस टीम का नेतृत्व डीएसपी प्रवीण पाटिल कर रहे थे। सात बजे पहुंची पुलिस टीम को अर्नब के घर में घुसने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ी। टीम के सदस्यों ने जब अपनी पहचान बताई तो अर्नब ने घर का दरवाजा खोलने से इनकार कर दिया। अर्नब ने की दरवाजे बंद करने की कोशिश। बाद में काफी अनुरोध के बाद जब अर्नब ने घर का दरवाजा खोला तो पाटिल ने उनके घर के बाहर आने को कहा। इस पर अर्नब ने फिर से घर का दरवाजा बंद करने की कोशिश की। इस पर पुलिस की टीम ने उन्हें पकड़ने की कोशिश की, जिसके बाद में अर्नब ने मारपीट जैसा बताया। वीडियो के एक पुलिस के ऑफिसर ने बताया कि अर्नब गोस्वामी जो कह रहे हैं वह एक कानून कार्रवाई के लिए यहाँ आए हैं और इसे घर के अंदर पूरा नहीं किया जा सकता। इसी बीच अर्नब गोस्वामी की पत्नी ने कार्रवाई का वीडियो बनाना शुरू कर दिया। तो कहीं ना कहीं एक वोल्टेज ड्रामा क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, जहां पर मुंबई पुलिस की छवि खराब करने की कोशिश शायद हो सकती है। लेकिन मुंबई पुलिस ने अपने काम को अंजाम दिया और उन्होंने एक अच्छा काम किया कि फाइनली जो कोई भी इस मामले में लिप्त पाया जाता है उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि संविधान से बड़ा कोई नहीं, चाहे वो अर्नब गोस्वामी हो, चाहे उनसे भी बड़ा कोई लीडर हो, चाहे किसी भी जो है बड़े पद पर क्यों ना काबिज हो, लेकिन सबके लिए कानून एक होता है। खुद अर्नब गोस्वामी ने जो सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या के मामले को इतना उछाल उछाल के उछाला, लेकिन उसके बाद भी क्या रिपोर्ट निकला कि एम्स के डॉक्टर ने बताया कि वाकई में वो एक सुसाइड था, ना कि कोई हत्या। लेकिन आज खुद जब उनके खिलाफ सुसाइड नोट में उनका नाम बाकायदा दर्ज है तो भी वो पुलिस के साथ कॉपरेट नहीं कर रहे हैं। फिलहाल इस मामले की जो है जांच की जा रही है और जल्द ही इसके सामने एक रिपोर्ट पेश की जाएगी। अमेरिका में चुनाव के बाद अब सत्ता हस्तांतरण पर भी जो है महाभारत चल चुका है। जी हाँ, आपने सही सुना, जिस प्रकार महाभारत होता है अपनी सत्ता जो है दूसरे के हाथों में सौंपने में, तो ट्रंप जो है हार चुके हैं चुनाव जो बाइडन से, लेकिन अभी तक उन्हें चाबियां नहीं मिली। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के बाद सत्ता हस्तांतरण का मसला उलझ गया। डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन ने तो प्रेसिडेंट इलेक्शन को जो बाइडन को ट्रांजिशन टीम, वह टीम जो जनवरी 2021 तक ट्रंप के राष्ट्रपति रहने तक अहम नीतियों पर काम करेगी, को संघीय सरकार की चाबियां सौंपने से इनकार कर दिया। राष्ट्रपति ट्रंप लगातार चुनाव में धांधली का आरोप लगा रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनकी ही रिपब्लिकन पार्टी में उनके इस रुख को लेकर मतभेद गहरा रहा है। दरअसल अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में अगर सरकार बदलती है तो जीत हासिल करने वाला ट्रांजिशन टीम बनाता है और उस ट्रांजिशन टीम को फेडरल गवर्नमेंट की हर बिल्डिंग, हर दफ्तर में जगह दी जाती है, जहां वह अगली सरकार चलाने के लिए जरूरी तैयारी करते हैं। इसके बजट के भी दिया जाता है जो इस करीब एक करोड़ डॉलर के करीब रहता है। सोमवार को बाइडन को ट्रांजिशन टीम इसलिए जनरल सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन की प्रमुख से ट्रांजिशन लेटर पर दस्तखत करने पहुंची, लेकिन उन्होंने दस्तखत करने से इनकार कर दिया। तो फिलहाल यहाँ पर अमेरिका में भी जो है चुनाव को लेकर जो है मौसम गरमाया हुआ है। तो चलते हैं हम अपने अगली खबर की तरफ। जी हाँ, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही चीन की नापाक चाल पर 15 मिनट में परमाणु हमला करने वाला था सोवियत संघ, लेकिन रुक गया। जी हाँ, आपने सही सुना, रूस और चीन के बीच संबंध वर्तमान में काफी मजबूत माने जाते हैं, लेकिन एक समय ऐसा भी था जब दोनों देशों एक दूसरे के खून के प्यासे थे। इतना ही नहीं, रूस ने तो चीन को सबक सिखाने के लिए परमाणु मिसाइलें दागने की तैयारी कर ली थी। इसका खुलासा हाल ही में अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए ने अपनी एक रिपोर्ट में किया। पूरी दुनिया पर मंडरा रहा था परमाणु युद्ध का खतरा। शीत युद्ध के समय एक समय ऐसा भी आया जब पूरी दुनिया पर परमाणु हमले का खतरा मंडराने लगा। उस समय रूस के राष्ट्रपति निकिता क्रुश्चेव ने फिदेल कास्त्रो के अनुरोध पर अपनी परमाणु मिसाइलों को क्यूबा में तैनात कर दिया था। उस समय तक कम्युनिस्ट शासित देशों में सबसे बड़ा और शक्तिशाली होने के कारण रूस का समर्थन चीन भी करता था। उन्नीस सौ उनहत्तर में सात महीनों तक चला था अघोषित युद्ध। 1965 से चीन और रूस की सीमा पर दोनों देशों के सैनिकों के बीच सैन्य झड़प बढ़ने लगी थी। इन झड़पों में दोनों देशों के कई सैनिक हताहत भी हुए, जिसके बाद संभावित युद्ध की आशंका से चीन और रूस ने सीमा पर सैनिकों और हथियारों की तैनाती को बढ़ा दिया। उन्नीस में दोनों देशों के बीच तनाव इतना बढ़ गया था कि मार्च से सितंबर तक दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ अघोषित युद्ध तक लड़ाई किया। तो कहीं ना कहीं रूस और चीन के बीच जो है एक शीत युद्ध लगातार चलता रहा, लेकिन फिलहाल ये अब शांत हो चुका है। अब बात करते हैं अगली सबसे बड़ी खबर, देश के सबसे बड़े उद्योगपति मुकेश अंबानी के बारे में। 15 लाख करोड़ के बाजार पर कब्जा करने के लिए जियो जैसी तैयारी में मुकेश अंबानी। जी हां, भारत में ऑनलाइन रिटेल का कारोबार बहुत तेजी से फैल रहा है। देश के दिग्गज उद्योगपति मुकेश अंबानी भी जियो मार्ट के जरिए ऑनलाइन रिटेल में कूद चुके हैं और वे अमेजॉन और वॉलमार्ट स्वामित्व वाली फ्लिपकार्ट को बड़ी चुनौती दे रहे हैं। मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में ई कॉमर्स का कारोबार 2026 तक 200 अरब डॉलर यानी एक डॉलर पचहत्तर रुपए के हिसाब से करीब 15 लाख करोड़ रुपए का हो जाएगा और अभी तक इस पर अमेजॉन और फ्लिपकार्ट के बीच टक्कर था। अब इसमें जियो मार्ट की भी एंट्री हो चुकी है। जियो जैसा स्ट्रेटेजी पर काम किया जा रहा है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक ऑनलाइन रिटेल में दबदबा बनाने के लिए मुकेश अंबानी ने जियो।